Hello guys, welcome back to channel. और computer system security की प्लेलिस्ट में हमारी थर्ड यूनिट, जिसके अंदर हमने वेब सिक्योरिटी और इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑन वेब, उससे रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस किए थे। और वहीं तक जो था हमारा वो सारा करिकुलम था हमारी यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस के अंदर, हमारे कॉलेजेस के सिलेबस के अंदर, कि कैसे हम वेब सिक्योरिटी के कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं और कैसे उनको जब हम इम्प्लाई कर सकते हैं, वो सभी जो पार्ट है हमने सेशन 3 के अंदर, या मैं बोल सकता हूँ यूनिट 3 के अंदर जो हमने डिस्कस किए। अब हमारी फोर्थ यूनिट यहाँ पे स्टार्ट होती है computer system security का, जिसका नाम है cryptography. cryptography के लिए यहाँ पे मैंने आपके लिए दो कीज बना रखी है, आप समझेंगे। एक मेरी यहाँ पे लाइट ग्रीन कलर की की है और एक रेड कलर की की है। तो cryptography का सीधा सीधा मतलब आसान भाषा में ये होता है कि किसी भी कॉन्सेप्ट को, किसी भी डेटा को सेफ रखना होता है तो उसको सेफ आप कैसे रख सकते हैं। प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर जो हमने टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज पढ़े कि कौन से टूल्स हैकर्स यूज करते हैं, कौन से टूल्स हम यूज करते हैं हैकर से बचने के लिए, बट उन टूल्स के अंदर कुछ कॉन्सेप्ट यूज होता होगा जिससे हम बच सकते हैं। उस कॉन्सेप्ट का नाम है cryptography. cryptography बेसिकली आपका कोडिंग और डीकोडिंग वर्ड आपने सुने होंगे, उससे वो मैच करता है। इसके अंदर हमारे दो प्रोसेस होते हैं, encryption और decryption. जो हमारा encryption होता है उसके अंदर जो भी हमारा डेटा है उसको हम कोड कर देते हैं ताकि वो इजीली अंडरस्टैंडेबल ना हो अगर हैकर उसको अचीव भी कर ले तो। और सेकंड कॉन्सेप्ट इसके अंदर यूज होता है हमारा decryption का। decryption के अंदर क्या होता है, जो भी हमारा encryption हुआ है, जो भी डेटा को हमने इनक्रिप्ट किया है, कोड किया है, उसको हम जो है decryption के अंदर जो है डिकोड करते हैं। ये इसका सिंपल सा फंडा है आपका cryptography का। अब इसके अंदर हमारा पहला कॉन्सेप्ट आता है public key cryptography. जो अभी मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया उसी से ये टॉपिक जो है कंप्लीटली मैच करेगा। अब इसको जो है हम बोलते हैं public key encryption या फिर public key cryptography. इन दोनों नाम से जो है हम इस टॉपिक को जानते हैं। ये बेसिकली आपका एक मेथड होता है जो कि डेटा को इनक्रिप्ट करता है। जहाँ पे भी इनक्रिप्ट वर्ड आएगा आपको सीधा सीधा माइंड में एक चीज़ लेके आनी है कोडिंग, और जहाँ पे भी decryption वर्ड आएगा, डिक्रिप्टिंग वर्ड आएगा, आपको सीधा सीधा माइंड में एक चीज़ लेके आनी है डिकोडिंग। कोडिंग और डिकोडिंग, ये जो है ये दो वर्ड्स पे जो है आपकी पूरी ये यूनिट, पूरा आपके कॉन्सेप्ट जो है टिके हुए हैं। जो हमारी public key cryptography होती है ये बेसिकली एक मेथड होता है डेटा को इनक्रिप्ट करने का। अब इसके अंदर जो है जो हम encryption प्रोसेस करते हैं इसके अंदर हम दो कीज यूज करते हैं। पहली की होती है हमारी पब्लिक, जो कि सभी के लिए अवेलेबल होती है, और सेकंड की आती है इसके अंदर हमारी private key. Private key का जो डेटा होता है वो जिसके पास private key का एक्सेस होगा, private key की इंफॉर्मेशन होगी, वही जो है उस private key के अंदर का डेटा को देख सकता है। ये दो यहाँ पे की यूज होती है, public key, private key. Name से सजेस्ट हो रहा है public key वो होगी जो कि हर कोई इंडिविजुअल देख सकता है, और private key वो होगी जो कि जिस पर्सन के पास उस private key के पासवर्ड्स होंगे, सिक्योरिटी इंफ्रिंजमेंट्स होंगे, वही जो है उस डेटा को देख सकता है।
अब यहाँ पे कुछ लॉजिक्स है, कुछ यहाँ पे आप बोल सकते हैं रूल्स हैं कि जो भी हमारा डेटा इनक्रिप्ट हो रहा है, अगर वो इनक्रिप्ट किया जाता है पब्लिक की के साथ तो उसको जो है डिक्रिप्ट सिर्फ प्राइवेट की कर सकती है। मान लीजिए कोई डेटा पब्लिकली अवेलेबल है और अगर उस डेटा को आपको देखना है तो आपके पास आपकी खुद की प्राइवेट की होनी चाहिए। तो इसीलिए जो है पब्लिक की के साथ इनक्रिप्ट हुआ हुआ डेटा आपका प्राइवेट की के साथ जो है डिक्रिप्ट होगा। और इसी तरह जो डेटा हमारा इनक्रिप्ट हुआ है प्राइवेट की के साथ, उसका जो decryption प्रोसेस है वो हमारा होगा पब्लिक की के साथ। तो यहाँ पे सीधा सीधा उल्टा रूल्स है, वाइस वर्सा का रूल है कि अगर पब्लिक की के साथ इनक्रिप्ट हुआ है तो डिक्रिप्ट होगा प्राइवेट की के साथ, और अगर प्राइवेट की के साथ इनक्रिप्ट हुआ है तो डिक्रिप्ट होगा पब्लिक की के साथ। अब ये जो हमारा पब्लिक की encryption जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, इसको हम जो एक और नाम से जानते हैं जिसे हम बोलते हैं एसिमेट्रिक encryption. ये बेसिकली कुछ नेम्स हैं जो कि यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में, कॉलेज एग्जाम्स में या फिर जनरल इंटरव्यूज में जो है काफ़ी पूछे जाते हैं, तो इसको आपको ध्यान में रखना होता है। अब ये स्पेशली जो है वाइडली यूज होता है। मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था टूल्स की जो हम बात करते हैं जो कि हमें सिक्योर रखते हैं, T L S, S S L, transport layer security या फिर सिक्योर सॉकेट लेयर, ये सभी टूल्स जो है प्रीवियस वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। प्रीवियस लेक्चर्स में जो है इसके कॉन्सेप्ट्स को हम डिस्कस कर चुके हैं। cryptography का जो कॉन्सेप्ट है जो कि H T T P S possible करता है, hyper text transfer protocol secure version, वो जो सिक्योरिटी का वर्जन है वो, वो जस्ट पॉसिबल हो पाता है हमारा बिकॉज ऑफ cryptography, जिसके अंदर दो कॉन्सेप्ट यूज होते हैं, encryption decryption, जिसके अंदर दो कीज यूज होती है डेटा को इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट करने के लिए, पब्लिक की और प्राइवेट। अब आइए इसको एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं जिससे आपको सारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है एक एलिस नेम का पर्सन है और एक बॉब नेम का पर्सन है। तो यहाँ पे जो एलिस नेम का पर्सन है उसने क्या किया, उसने सिंपली एक मैसेज टाइप किया हेलो बॉब। अब जैसे ही उसने हेलो टाइप किया हेलो बॉब, अब उसको जो है हमारी encryption की जो है वो परफॉर्म करेगी। encryption की मान लीजिए बॉब के पास एक पब्लिक की है, वो उस डेटा को इनक्रिप्ट कर देगी। जैसे ही वो डेटा इनक्रिप्ट हुआ, अब आप देखेंगे ये जो मेरा हेलो बॉब नॉर्मल टेक्स्ट था वो अब क्या हो गया, एक कोडिंग डेटा में जो कन्वर्ट हो गया, बेसिकली कुछ नंबर्स की फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट हो गया। अब एलिस का भेजा हुआ हेलो बॉब मैसेज अगर बॉब को देखना है तो उसके पास बॉब की प्राइवेट की होनी चाहिए, यानी उसके पास खुद की प्राइवेट की होनी चाहिए। तो यहाँ पे बॉब के पास उसकी प्राइवेट की है, आप देख सकते हो रेड कलर की। अब बॉब जो है अपनी प्राइवेट की का यूज करेगा और ये जो डेटा कोड होके जो है यहाँ पे आया है बॉब के पास, उसको वो डिक्रिप्ट करेगा, डिकोड करेगा और वापस से जो ये नंबर्स के फॉर्म में डेटा था वो हमारा कन्वर्ट हो जाएगा टेक्स्ट फॉर्म में। और जो जनरल मैसेज एलिस बॉब को भेजना चाहता था वो बॉब के पास पहुंच गया। और मान लीजिए इस प्रोसेस के बीच में, इस नंबर्स के बीच में जो है कहीं पे हैकर आपकी पब्लिक की को ब्रेक करके एंटर कर जाता आपके डेटा के अंदर, तो उसको जो है आपका नॉर्मल मैसेज नहीं मिलेगा, उसको आपका नॉर्मल ये नंबर्स के फॉर्म में डेटा मिलेगा जिसको वो डिक्रिप्ट नहीं कर सकता, बिकॉज जो नंबर्स को डिक्रिप्ट करने की की है वो जस्ट आपके यूज़र के पास है, जैसे कि यहाँ पे बॉब के पास थी। तो यहाँ पे वही चीज़ मेंशन है, anyone can encrypt data with public key. Public key के साथ जो है आप किसी भी डेटा को इनक्रिप्ट कर सकते हैं, बट अगर आपको उस डेटा को देखना है तो आपकी प्राइवेट की के साथ ही वो डिक्रिप्ट होगा। तो यहाँ पे सीधे सीधे दो लॉजिक निकल के आते हैं कि जो encryption का प्रोसेस है वो पब्लिक की के साथ होता है और जो decryption का प्रोसेस है वो हमारा प्राइवेट की के साथ होता है। तो यही था हमारा cryptography का कॉन्सेप्ट, जिसके अंदर encryption, decryption, public key, private key के कॉन्सेप्ट यूज हुए। Thank you.